नमस्कार दोस्तों, आज हम एक पावरफुल Air switch बनाएँगे। अगर आप धीरे से इस switch पर फूंक मारेंगे तो ये ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। प्लीज़ video को पूरा देखें और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। video 100% रियल होने वाली है। सभी Components की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सबसे पहले आपको 1815 Transistor को सीरीज में कुछ इस प्रकार से जोड़ देना है। अब एक 1 के resistance को कुछ इस प्रकार से जोड़ दें। फिर एक और 1 के resistance को कुछ इस प्रकार से जोड़ लें। अब led को कुछ इस प्रकार से जोड़ लें। led का पॉजिटिव पिन resistance के साथ जोड़ें। अब आपको एक 8050 का Transistor चाहिए होगा। आप इसकी जगह पर 548 Transistor को यूज़ में ले सकते हैं, पर इसकी एमीटर, कलेक्टर और बेस पिन को चेक कर ले, क्योंकि 8050 की पिन और 548 Transistor की पिन सेम नहीं होंगी। अब 12 किलो ओम resistance को कुछ इस प्रकार से जोड़ लें। अब 8050 Transistor की कलेक्टर पिन को led की नेगेटिव पिन पर इस प्रकार से जोड़ दें और capacitor की पॉजिटिव पिन को पहले Transistor की दूसरी पिन पर जोड़ लें। अब एक और 1815 Transistor लें। इस प्रकार से इस Transistor को जोड़ लें। ये Transistor इस switch को अल्टीमेटली हाई सेंसिटिव बनाएगा। अब 1 ओम का resistance लें और उसे इस तरह से जोड़ दें। अब copper wire को इस प्रकार से वाइंड करके एक एंटीना बना लें और Transistor की लास्ट पिन पर जोड़ दें। अब एक push button लें और कुछ इस प्रकार से capacitor पर जोड़ दें। ये सर्किट को रीसेट करेगा।
अब 9 वोल्ट की बैटरी लें। इसकी पॉजिटिव वायर को दूसरे Transistor की दूसरी पिन पर जोड़ दें और नेगेटिव वायर को इस प्रकार से switch पर जोड़ दें। सर्किट तैयार हो चुका है, चलिए अब इसे टेस्ट करते हैं। एंटीना पर धीरे से फूंक देने पर यह ऑन हो जाएगा और switch को दबाने पर यह रीसेट हो जाएगा। यह 100% रियल video है। ये switch बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव है, इसलिए ज़्यादा नम जगह पर यह automatic ऑन हो जाएगा। अगर सर्किट को लेकर कोई परेशानी हो तो कमेंट करें।
video देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट video में। See you soon.